नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, कोरोना के इस दौर में सभी लोग अपना अपना ह्यूमैनिटी गिराकर इम्यूनिटी बढ़ाने के कोशिश में लगा हुआ है, ताकि उनको कोरोना से कोई दिक्कत ना हो। और इसके एवज़ में सभी लोग वैक्सीन्स भी लगवा रहे हैं, जो कि इस देश के एक जिम्मेदार नागरिक का कर्तव्य भी है। दोस्तों, काश इम्यूनिटी के साथ साथ ह्यूमैनिटी का भी कोई वैक्सीन होता तो कितना अच्छा होता। जिस प्रकार वैक्सीन लगाकर हमारे बॉडी में इम्यून सिस्टम को बढ़ाया जा सकता है, उसी प्रकार काश कोई ऐसा वैक्सीन भी होता जिसको लगाने के बाद हर शरीर में ह्यूमैनिटी भी बढ़ जाता, यानी ह्यूमन जो ह्यूमैनिटी है वो बढ़ जाता। ऐसा कोई वैक्सीन होता तो कितना अच्छा होता। दोस्तों, हम या आप में से ज़्यादातर लोग वैक्सीन लगाए हैं और कुछ लोग लगा रहे हैं और कुछ लोग लगाने के बारे में अभी सोच रहे हैं। लेकिन ज़रा सोचिए कि वैक्सीन लगाने के बाद हमारे बॉडी में अगर कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो वैसे स्थिति में क्या किया जा सकता है। यानी साइड इफ़ेक्ट के कई गंभीर परिणाम भी निकल के आ रहे हैं अभी सामने। यानी वैक्सीन लगाने के बाद ज़रूरी नहीं कि हफ्ते डेढ़ हफ्ते में वो साइड इफ़ेक्ट दिखे आपके बॉडी में। कई बार ऐसे होते हैं कि महीने, दो महीने, छः महीने, साल, डेढ़ साल बाद भी वो साइड इफ़ेक्ट नज़र आने लगता है। लेकिन वैसे स्थिति में क्या किया जा सकता है? दोस्तों, वैक्सीन लगाने के बाद जो मेजर साइड इफ़ेक्ट अभी नज़र आ रहा है, यानी ज़्यादातर लोगों में वो या तो फीवर आ जा रहा है या फिर सिर दर्द की समस्याएं आ रही है, पेट में कोई प्रॉब्लम हो रही है, ये नॉर्मल प्रॉब्लम आ रहा है। जो कि अगर विशेषज्ञों की माने तो उन लोगों का ये कहना है कि हमारे बॉडी में जो रोग प्रतिरोधी क्षमता होता है, यानी इम्यून सिस्टम के ज़्यादा सक्रिय होने के वजह से ये सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं। यानी बुखार हो या फिर सिर दर्द हो, यानी पेट की कोई समस्या हो, स्किन में सूजन की जो प्रॉब्लम आ रही है, ये हमारे इम्यून सिस्टम के ज़्यादा सक्रिय होने के वजह से ये सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, इसके अलावा कुछ और भी ऐसे साइड इफ़ेक्ट है जो बहुत ही कम मात्रा में पाया गया है, लेकिन बहुत ही गंभीर समस्याएं हैं। इसमें एस्ट्राजेनेका और जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन लगाने वाले लोगों में ब्लड क्लॉटिंग की समस्याएं सामने आई है, जो कि एक गंभीर समस्या है। और साथ ही अमेरिका की वैक्सीन जो है, यानी मॉडर्ना और फाइजर, इस वैक्सीन को लगाने वाले लोगों में हार्ट सूजन की समस्याएं सामने आ रही है, जो कि एक गंभीर समस्या है और इससे व्यक्तियों की मौत होने की संभावनाएं बहुत अधिक है। दोस्तों, कोरोना से स्वस्थ होने के बाद ज़्यादातर लोगों में या तो हृदय संबंधी समस्याएं, पेट, लीवर इन्फेक्शंस जैसी समस्याएं गंभीर रूप से सामने आ रही है। वैसे स्थिति में आप क्या करेंगे? यानी वैक्सीन लगाने के बाद अगर आपके बॉडी में कोई साइड इफेक्ट आ जाता है, वैसे स्थिति में आप क्या करेंगे? दोस्तों, इन दिनों एक वर्ड काफ़ी चर्चा में है, वो है इंडेमिनिटी। इंडेमिनिटी जो कि ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के हिसाब से अगर देखें तो इंडेमिनिटी का मतलब होता है डैमेज या नुकसान के खिलाफ कानूनी सुरक्षा।
यानी बेसिकली इन चीज़ों को अगर समझने की कोशिश करेंगे तो इंडेमिनिटी बेसिकली एक करार होता है जिसमें कंपनियों को कानूनी सुरक्षा मिला हुआ रहता है। यानी जितने भी वैक्सीन निर्माता कंपनी है, यानी जो वैक्सीन हम लोग में से ज़्यादातर लोग लगा रहे हैं, इन वैक्सीन्स के अगर कोई साइड इफ़ेक्ट आता है कल को या साल डेढ़ साल बाद भी, तो कंपनी इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, जो कि इंडेमिनिटी एक करार होता है। इस करार के द्वारा सरकार से ये करार किया जाता है इन फार्मा बड़े-बड़े कंपनियों का कि कल को अगर इस वैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट आता है, वैसे स्थिति में कंपनी जिम्मेदार नहीं होगा। यानी आप उस कंपनी के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकते हैं और ना ही अपने मुआवजे की मांग कर सकते हैं, नो कंपेंसेशन। इंडेमिनिटी की शुरुआत दोस्तों दिसंबर में अमेरिका से हुई। वहाँ जितने भी वैक्सीन निर्माता कंपनी है या मॉडर्ना या फाइजर, इन कंपनियों को इंडेमिनिटी दे रखी है अमेरिकी सरकार ने। यानी अगर वैक्सीन से कोई साइड इफेक्ट होता है तो इसके जिम्मेदार कंपनी नहीं होगा, ये इंडेमिनिटी मिला हुआ है। वहीं पे यूनाइटेड किंगडम में भी इन कंपनियों को, वैक्सीन निर्माता कंपनियों को इंडेमिनिटी मिला हुआ है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने गरीब देशों को वैक्सीन खरीदने के लिए कोवैक्स प्रोग्राम के तहत इन कंपनियों को इंडेमिनिटी दे रखी है। तो क्या इन वैक्सीन कंपनियों को ये इंडेमिनिटी जो है ये बराबर के लिए दिया गया है? जी नहीं। इन कंपनियों को जो इंडेमिनिटी मिला हुआ है, अमेरिका में देखें तो वर्ष 2024 तक इन कंपनियों को इंडेमिनिटी दे, दे दिया हुआ है। यानी अगर 2024 तक कोई भी साइड इफेक्ट आता है, वैसे स्थिति में इन कंपनियों के ऊपर आप कोई मुकदमा दायर नहीं कर सकते हैं, इनकी कंपनियों के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं किया जा सकता है और ना ही आप किसी कंपेंसेशन की मांग कर सकते हैं। इसके लिए जिम्मेदार अगर कोई है तो कौन है? ये सरकार जिम्मेदार होगा वैसे स्थिति में। इसी के देखा देखी में अगर कहा जाए दोस्तों तो भारत के जो कोविशील्ड वैक्सीन बनाने की कंपनी है यानी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने भी इंडेमिनिटी की बात छेड़ दी है। यानी मॉडर्ना और फाइजर को जिस तरह से इंडेमिनिटी दिया हुआ है अमेरिका में, उसी प्रकार कोविशील्ड वैक्सीन बनाने वाली company Serum Institute of India ने भी इंडेमिनिटी की बात छेड़ दी है। क्योंकि भारत में वैक्सीनेशन प्रोग्राम को काफ़ी तेज़ लाने के लिए भारत 5 करोड़ वैक्सीन मॉडर्ना और फाइजर जैसे कंपनियों से खरीदने की बात चल रही है, जो कि इसके एवज़ में कंपनियों ने इंडेमिनिटी की बात रखी है भारत सरकार के पास। यानी वैक्सीन से अगर कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसके जिम्मेदार सरकार खुद लेंगे, इसके कंपनी इसके लिए जिम्मेदार नहीं होंगे। यानी इंडिमिनिटी इन वैक्सीन कंपनियों को सभी तरह के कानूनी कार्रवाई से मुक्त रखती है। दोस्तों, अगर इन वैक्सीन निर्माता कंपनियों को, चाहे मॉडर्ना हो, फाइजर हो, यानी कोविशील्ड यानी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की बात करें या फिर भारत बायोटेक की बात करें, इन कंपनियों को अगर इंडिमिनिटी मिल जाती है और वैसे स्थिति में इन वैक्सीन के लगाने के बाद अगर कोई पेशेंट्स जो साइड इफ़ेक्ट के गंभीर मामले के बाद इनकी मौत हो जाती है, वैसे स्थिति में ये कंपनी जिम्मेदार नहीं होंगे और ना ही इन कंपनियों के खिलाफ आप कोई मुकदमा दायर कर सकते हैं और ना ही इनके इनसे आप कंपनसेशन यानी मुआवजे की मांग कर सकते हैं। दोस्तों, अच्छी बात यह है कि भारत में अब तक 30 करोड़ से अधिक लोगों को वैक्सीन लगाए हुए हैं। यानी वैक्सीन लगाने के बाद अगर मौत का मामला देखा जाए, यानी सिर्फ एक मौत की पुष्टि हुई है जो कि वैक्सीन लगाने के बाद साइड इफ़ेक्ट के बाद उनकी मौत हुई है। और टोटल मामले अगर देखा जाए तो यानी तीस हज़ार ऐसे लोग हैं जो वैक्सीन लगाने के बाद जिनमें साइड इफ़ेक्ट के गंभीर लक्षण नज़र आए हैं। यानी अगर देखा जाए तो zero point zero one percent यानी बहुत ही कम मामले ऐसे हैं। तो इस आधार पे हम कह सकते हैं कि ये वैक्सीन बहुत ज़्यादा खतरनाक तो नहीं है, लेकिन भविष्य में इसका क्या साइड इफ़ेक्ट आएगा यानी साल दो साल के बाद, ये कहना अभी बहुत ही मुश्किल है। दोस्तों, भारत में कानूनी प्रावधान बड़े ही साफ है। यानी भारत में ड्रग कानून के नियम के मुताबिक अगर देखा जाए तो भारत में जो नई दवा या वैक्सीन्स होते हैं उसको इंडेमिनिटी या कानूनी सुरक्षा देने का कोई प्रावधान नहीं है। और अगर ऐसी स्थिति में इंडेमिनिटी दे भी जाती है तो वैसे स्थिति में जो जवाबदेही होगी वो सरकार की जवाबदेहिता होगी। यानी साइड इफ़ेक्ट के बाद अगर कोई पेशेंट्स मर जाते हैं गंभीर साइड इफ़ेक्ट के बाद, तो वैसे स्थिति में जो कंपेंसेशन के यानी मुआवजे की राशि होगी वो सरकार को देना पड़ेगा। यानी इन कंपनियों को फिर भी मुक्त रहेगा, जवाबदेहिता पूरी तरह से सरकार पर बन जाएगी। भारतीय ड्रग रेगुलेटर ने अब तक अप्रूव की गई तीनों वैक्सीन यानी कोविशील्ड, कोवैक्सीन और स्पुतनिक वी, इन तीनों वैक्सीन्स के लिए कोई इंडिमिनिटी का प्रावधान नहीं रखा है। यानी ये तीनों वैक्सीन लगाने के बाद अगर कोई साइड इफ़ेक्ट आते हैं या साइड इफ़ेक्ट के बाद मौत हो जाती है तो वैसे स्थिति में जो जिम्मेदारी होगी वो सरकार की होगी। दोस्तों, हमारे यहाँ किसी भी दवा और वैक्सीन के ट्रायल का जो नियम है वो बहुत ही साफ है। इसमें ट्रायल के दौरान अगर किसी वॉलंटियर की पर कोई साइड इफ़ेक्ट या मौत भी हो जाती है, वैसे स्थिति में मुआवजे का प्रावधान है जो कि अलग-अलग दवा कंपनियों के साइड इफ़ेक्ट्स के आधार पर यह मुआवजे की राशि तय की जाती है। पर जब वैक्सीन या दवा कॉमर्शियल यूज़ के लिए शुरू हो जाता है, वैसे स्थिति में भारतीय ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट्स में कोई कानूनी मुआवजे का प्रावधान नहीं किया गया है। वैसे स्थिति में इंसान को, व्यक्ति जो इन साइड इफ़ेक्ट्स के वजह से झेल रहे हैं, समस्याएं झेल रहे हैं, उनको या तो कंज्यूमर फॉर्म में जाके शिकायत करना होगा या तो फिर हाईकोर्ट का शरण लेना पड़ेगा। वैसे स्थिति में कंज्यूमर फॉर्म या हाईकोर्ट वैक्सीन का साइड इफेक्ट के आधार पर यह तय करेगा कि इनको कितने मुआवजा दिया जाए, और वैसे स्थिति में कंपनियां मुआवजे की राशि देती है जो कि अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग हो सकती है। तो दोस्तों, इस प्रकार के और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। Thank you.